इस आध्यात्य प्रवेश करने से पहले गुरु और गारंग से कृपा की आशना करते हुए मंगल असरन करेंगे ताकि हम जो अध्यान कर रहे हैं उसका पूरा पुरलाव प्राप्त हो सके जो की है कृष्णा प्रेम की प्राप्ति ओमनेमो भकवी वास देवाया ओमनेमो भकवी वास देवाया ओमनेमो भकव sellers बारंग से कुई देवाया नमो नमस्ति्स्षवाय साफफ़त्व नम् वेदूरकाश्टायम् वो कुयों की नाम नीरस्त साम्या तिशये नरादसा स्वधामनी ब्रामनी रोस्यते नमा यद कीर्तनम यद स्मरणम यद इक्षणम यद वन्दनम यद अरणम यद वन्दनम यद शमणम यद अरणम लोकस्य सत्यो विदुनोति कल्मशं पस्मय सुभत्र शवसे नमोनमा किरात्त होना द्रपुलिंद पुल्कशा आवीर शुम्भा यवना कसादया ये नेच पापा यद पाश्याश्या शुद्यन्तितस्मे प्रभविष्णवे नमा प्रचोधिताई नपुरासरस्वती वितन्वताज अस्यसतिम् स्मृतिम्रिदी स्वलाक्षण प्राव दुरभोत के लास्यत समे रिशेणां रिशभा प्रसीदताई उतर महत्विर यईमा पुरो विभो निर्मायशेते यदमोशु पूरुषः भुंते गुणांशो लशशोडशात्मका सुलंक्रिशिष्ट बगवान्वचांसिमे नारायणं नमस्कृत्य नरंशैवा नरोत्तमं दैविम्सरस्वतिम्यसं ततोजाया मुधीरै नस्टप्राईशु अबत्रेशु नित्यं भागवत सेवया भगवति युथ्तमश्णोके भक्तिरभवति नैश्टिके पंचतत्वत्मकं क्रिश्वं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतार भक्ताख्यं नमामे भक्तश्यक्तिकं जय श्री कृष्ण सैतन्या प्रभु नित्यानन्दा श्री अज्वैत अगदाधर श्रिवासदी गाउर भक्त विंदा हरे क्रिश्ण हरे क्रिश्ण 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे हरे ग्रंत आश्री मत्भागवता महापुरान कीचे दूसरे इसका अध्याइनो जिसका शी शक है शी भगवान की वचन का उद्धरन देते हुए प्रशनों का उत्त है तो जैसा कि हमें श्लोप सिप्टर नुबर एट में परिक्षित महाराज ने भगवान से बहुत सारे प्रशने किये और अध्याइनों में शुकदेव गोस्वामी उनके उत्तर दे रहे हैं और उसमें एक प्रशन यही था ब्रहमा जी ने किस तरह से भगवान के दर्शन किये किस तरह से ब्रहमा जी को भगवान ने ग्यान दिया और कैसे इस तिश्टिका स्रिजन किया तो उसी कथा को बताते हुए शुकदेव गोस्वामी ब्रहमा जी के उत्पन होने के विश्रम बताते हैं कि ब्रहमा जी साफशाद भगवान के नाभी में से जो कमल उत्पन हुआ था उसमें से उत्पन हुए और बहुत समय तक अपने सोत को ना जानने के कारण वो वहीं कमल के उपर बेटे हुए थे ता असानक उसको तप की आवाज आई उन्होंने देवताओं के सो वर्षों तक तक किया उसके बाद भगवान ने उनको प्रसन होकर अपने वाई कुंट का दर्शन कराया जहां पर हर प्रकार का सुख है आनंद है और कोई कश्च नहीं कोई दुख नहीं कोई प्राब्लम नहीं वहाँ पर ब्रहमाजी ने बहुत कुछ देखा कि स्वार्ग लोग में किस तरह से सुन्दर सुन्दर बाग है वहाँ पर सुन्दर सुन्दर देवी सुन्दर सुन्दर जो भगवान के पार्शद है वो भगवान के जैसे ही दिखते हैं और वो सब भगवान की सेवा कर रहे हैं बहुत ही आनंद है वहाँ पर और हर प्रकार का आनंद देखा वहाँ पर उसके वरांत ब्रमाजी ने भगवान के दर्शन किये और भगवान अतियं दे, मनोर अम लग रहे थे और भगवान को देखकर ब्रumah ची बहुत परसन हुए कि उनके नहत्रों से आशों निकले लगे ब्रumah ची को ब्रumah ची को ब्रumah ची कर बहुत ही सुन्दर तारीके से तपस्या किया मुझसे मांगो आप क्या चाहते हूं मैं आपको हर वहर दे सकता हूं लेकिन इतना फिर भी याद रखना कि मेरे दर्शन मेरे गौलोग की प्राप्ती से बड़ा और कुछ भी नहीं है ब्रह्मा जी बहुत प्रसन हो रहते हैं बार बार बगवान के चरन को स्परश करके उनको देंड़वत कर रहते हैं बगवान ने ब्रह्मा जी से हाथ मिलाया था और ब्रह्मा जी को कृतार्च कर दिया उसके प्राप्त ब्रह्मा जी ने बगवान को स्वयम प्रसन देखने के उपरांत भगवान से का आप तो सबके रिद्रमन बिठे हो तो आपको तो सबके विश्ण में पता है तो मेरी आप से ये प्रास्टना है कि मेरी एक इच्छा पूरी करके मुझे बता ये कि देव्य रूप के होते हुए भी अब संसारी रूप किस प्रकार से धारन करते हैं उ आपका ऐसा कोई भावतिक रूप तो धारन है नहीं तो आप ये रूप कौन सा है जिसको आप धारन करते हो और ये भी बताए कि आप अपने से किस तरह से विवन संयों के द्वारा संहा उत्पति तथा स्वीकृति तथा पालन की विविद्शक्तियों को प्रकार करते हैं आप तो इन सब माया के जांसल से छोटे हुए हो फिर ये काल का प्रवाव है पेदा होना जनम लेना और उसके बाद किशय होना उसके बाद विनाश होना ये सब जो हैं वो तो बहुत्तिक जगत का ही कार्या है तो आप उसमें कैसे आप आपके दोया ये सब होता है और ये रता हैं कि आप मकडी के समन खेल करने वाले हैं जो अपने ही शक्ती से अपने को ढ़ल लेते हैं आपका संकल्प अच्छूक है किस तरह से कह लेते हो आप इस संसार के उत्पति करते हो और खिशन में उसका नाच भी कह लेते हो मकडी जिस तरह से बहुत ही प्रयास करती है और उस प्रयास के कारण उसको ये बहुत ही सुन्दर घर बन बनता है अपने ही मुक से लाड़ गानती लेकाल के और फिर एक समय आता है कि वो उसी को निगल देती है तो ब्रहमाजी भगवान से कहते हैं मुझे आप ये सब बताए क्यों जानना चाहते हैं ताकि ब्रहमाजी जानना चाहते हैं ताकि भगवान के विश्य में जानने के बाद जो भगवान उनको आग्या दी है क्या स्रिष्टी की स्रिष्टी स्रिजन करने के लिए तो वो ब्रहमाजी चाहते हैं कि मुझे तो पताए सरे कि भगवान किस तर भी वस्तु और व्यक्ति में उनका कोई भी अटेश्मेंट नहीं है तो अगर हमें भगवान के मुख से ये सब चुनने को मिले तो उससे बढ़कर और कुछ नहीं क्योंकि जैसे जैसे हम सुनती जाएंगे न वेसे वेसे हम भगवान के बहुत निकटा जाएंगे और ये इच्छा होने जाएंगे आम भगवान के विच्छे में सुनें तो उसके बाद ब्रह्मा जी भगवान को कहते हैं श्लोक नमें 30 ब्रह्मा जी कहते हैं यावज साखासा क्यूरि वेशत्यक्रिता प्राजा वेसर्के वेभावेभजामी बोजन्मा अंक श्रमा के इच्छे का यावज साखासा क्यूरि वेशत्यक्रिता प्राजा वेसर्के वेभजामी बोजन्मा अवेक्लवस्ते परिकर्मलस्तितो मामे समुन्वत्तमदो जमानिना यावज साखासा क्यूरि वेशत्यक्रिता प्राजा वेसर्के वेभजामी बोजन्मा अवेक्लवस्ते परिकर्मलस्तितो मामे समुन्वत्तमदो जमानिना चब्दार्थ यावद सक्खा सक्ष्यूरि वेशते क्रिता यावद मना चूंके सक्खा मित्र सक्ष्यू मित्र को इवाजि समा इशा हे भगवान ते आपने क्रिता स्विकार किया भगवान को ब्रहमा जी कहते हैं कि मैं बहुत क्रतार थो हूँ क्योंके आपने मुझे वेशे ही स्विकार किया जैसे एक मित्र अपने दूसरे मित्र को स्विकार करता है प्रजा विसरगे वी भजा में बोजन्मा प्रजा मना जीव आत्मा विसरगे यानी स्विष्टी के कार है वी भजा में क्योंके मैं इसे भिनरीती से करूँगा भोग हे भगवान जन्मा जन्म लेने वाले आवी क्लवस ते परीकर मनी स्थितो आवी क्लवस मतब विच्छे थुए बिना ते तुम्हारा परीकर में सेवाकार्य में इस्थिता मा में समुनद्ध मा मन का भी नहीं में मन मुझको समुनद्ध समुनद्ध अर्थात रिदय हों उदय होने पर मद अन्मात अज़ है अजन्मा मान नहीं अर्थात ऐसे मानने वाला बहुत ही सुन्दर ब्रह्मा जी भगवान से कह रहे हैं कि अब तो आपने मुझे अपने मित्रे की तरह स्विकार किया और मुझे बहुत ही सुन्दर कार्य दिया है अब मुझे आपका एक अश्रवाद चाहिए वो क्या है अन्मात देखिए हे अजन्मा भगवान आपने मुझे उसी प्रकार हाथ में लाया है जिस प्रकार कोई मित्र अपने मित्र से मिलाता है मानो पद में समान हूँ अब मैं विबिन जी आत्मा की स्रिष्टी करने में लगूं लगूंगा और आपकी सेवा करता रहूंगा मैं किसी तरह विचलित नहीं हूंगा किन्तु मेरी प्रात्ना है कि कहीं इन सबसे मुझे गहर्व नहोजाए कि मैं ही परमेश्वर हूँ तो भगवान से यही प्रात्ना कर रहे है कि मुझे मेरे कारिय के कारण कोई गर्व नहीं उत्पन होना साई है कि यह बहुत महान कारिय करने वाला हूं प्रजा की स्रिष्टी करने वाला हूं तो मेरी आप से प्रात्ना है कि आप मुझे पर ऐसी कृपा कीजिए कि मुझे अ अंदर कभी अहंकार उत्वन नहों श्रीला प्रभुपाद कीज़ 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 श्रीला वरा क्रिशन की साथ कोई ब्रिया नित्य रूप से संबंद है अलब हम सब इतनी विजी भी जीव है उसका कौए कोई ना कोई स्वृभ्व में संबंद है और कौन से सबृभ है कौन से रस है शन्ट दास्य सक्षिय वास लीई तथा माधोरिये हम भगवान की प्रसंग में इन पांच भावों की व्याख्या पहले ही कर चुके हैं यहां पर यह असपर्ष्ट है कि ब्रह्माजी भगवान के साथ ते विया सक्ष्य भाव में इस्तित थे शुद्धवक्त भगवान से इन पांचों में से किसी एक भाव से बंधा हो सकता है कि ना तो उनकी समान है ने उनसे बढ़कर यहीः भगवत की ताकी उपती है यह थिए भगवान के साथ ब्रह्माजी का सक्ष्य माव है और उन पर विभिन योनी वाले जीवों को उत्पन करने का सर्वोचिकपद भार सूंपा गया है किन्तों उन्हें अपनी स्थितिका बोध निरंतर बना रहता है कि वे ना तो परमेश्वर हैं ना परम शक्ति संपन संबव है कि इस ब्रह्मांड में या इसके माहिर कोई अत्यांत शक्ति शाली व्यक्ति भागवान से भी अधिक शक्ति शाली व्यक्ति भागवान से भी अधिक शक्ति शाली निकल आए फिर भी शुत्य वक्त तो यह जानता है कि शक्ति तो भागवान द्वारा प्रवत विभूति है और ऐसी शक्ति से युक्त जीवात्मा कभी स्वत्तंत्र नहीं हो सकता श्री हनुमान जी ने कूद कर समुद्र पार कर लिया था किन्तो श्री राम संदर ने सेतू पर जरकर ही पार किया जिसका अर्थ यह नहीं है कि हनुमान जी उन से अधिक बलशाली थे कभी-कभी भागवान भागत को अज सामानिय शक्ति प्रदान करते है किन्तो वागत हमेशा जानता है कि यह शक्ति भगवान की ही है और वह स्वयम एक निमित मात्र है वागत कभी भी उन अवगतों के समान फूला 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 नहीं रहता जो भ्राम्मवश अपने को भगवान मान लेते है यह अश्रिय जनकपात है कि जो व्यक्ति भगवान की माया की नियमों के द्वारा पग पग पर पाद प्रहार पाता है वह भगवान से तदाकार होने की जूटी बात सोचे इस प्रकार सोचना बद जीवों के उपर फेंका गया माया का आखरी पाश है पहली ब्रांती यह होती है कि वह संपत्ति एवं शक्ति बटोर का संसार का स्वामी बनना चाहता है आम अभी तक पहली लाइन पर हैं किन्तु जब वह इस प्रयास में हताश हो जाता है तो भगवान के साथ तदाकार होना साहता है इस प्रकार संसार का सबसे अधिक शक्ति शालिव्यक्ति बनना और भगवान से तदात्मे करना माया के ही बिन भी निजाल है चुकि भगवान के शुद्ध भक्त शरणागत होते हैं अतावे माया के मोहपाई से उपर हैं किन्तु ब्रह्मा जी शुद्ध भक्त होने के कारण अल्प ग्याने आभक्तु को भगवान से तदात्मे की बात के बारे में सोचना कभी पसंद नहीं करते यद्यपी विविश्व के आदी देव हैं और अनेहिक अद्बूत कार्य करने में सक्षप हैं अल्प गानियों को जब इश्वर होने के जूटे विचार से फूल उठते हैं ब्रह्मा जी से सिक्षा क्रहन करने साहिए यहां शुर्प ग्याने बहुत ही सुन्दर सुन्दर बाते बता रहें सबसे पहले तो बताया कि भगवान के साथ हर एक जीव का एक सम्मंद है चाहे वो सक्य हो दास से हो निशान्त बाव से हो या फिर मादुरिय बाव से हो या वासलिय बाव से हो यह सम्मंद नित्य बना रहता है हम जिस सम्मंद इस बावतिक शगत में खुशते हैं वास्तों में वो प्रेम वो सम्मंद केवल भगवान के साथ ही नित्य रूप से होता है यहां बावतिक शगत में यही सम्मंद जो है वो नित्य नहीं होते हैं इसलिए वो हमारे दुख का कारण बनते हैं क्योंकि एक दिन हमें उनसे बिच्छड़ना पड़ता है या फिर इन संबंदों में कहीं न कहीं दुख मिलता है तो वो हमारे दुख का कारण बनते हैं लेकिन वास्तर एक संबंद तो भगवान के साथ ही है तो उसके लावा भी भगवान बले किसी भी सम्मन्ध में जीव उनके साथ रहे लेकिन जीव का जो नित्य कार्म है वो क्या है जीवे रश्वरुपवई, कृष्वेन, नित्य दास वो बले किसी भी रूप में, किसी भी रस्वें सेवा कर सकता है और भगवान के साथ द्रमा जी का तो सक्य भाव था और उनको बहुत ही महान काम संपा गया था कौन सा काम संपा गया था कि उनको विश्व की सिष्टी करनी है तो यह बहुत ही महान कारिया है जैसे यहां श्रप रोपाईच ने एक बात ऐसी बताई है कि अगर कोई भी व्यक्ति कोई भी जी आर्तमा बहुत महान कारिया करे बहुत बहुत महान कारिया हो सकता है वो कारिया भगवान के कारियों से भी महान हो लेकिन फिर भी हमको ये समझना है ये हमेशा याद रखना है कि जिसको भी शक्ति प्राप्त होती है बहगवान के द्वारा ही प्राप्त होती है जिसकी बहुत ही सुन्दर एक्सेंपल श्रपरवपाजी ने दी हनुमान जे के दारा श्री राम नहीं पार कर पार रहे थे जम करके उस महा सागर को लेकिन राम बक हनुमान ने के वल भगवान श्री राम का नाम लेकर ही उस बड़े समुद्र को पार कर लिया तो इसका मतलब यहीं निकालना चाहिए कि हनुमान जी के पास अधिक शक्ती है अगर अधिक शक्ती है भी तो भी यहीं मतलब निकालना है कि यह भगवान की उसके उपर असीम करुपा है तब ही वो इतना महान काहिए कर सका और भक्त पे उपर जब भक्त के प्रयास को भक्त की भक्ती को वक्त की साधना को बगवान देखते हैं तो बगवान उसके उपर इतनी कृपा करते हैं कि वो बगवान ऐसे से कारिय कर सकता है कि संसार दे के हिरान हो जाता है कि ये एक व्यक्ति, एक साधरन व्यक्ति इतना महान काम कैसे कर सकता है तो हमें भगवान कुछ भी दे सकते हैं सिर्फ हमें अपनी सेवा और साधना को फ्योर करना है प्रोपा जी एक महत्वपुर्ण बात ये बताते हैं कि कभी भगवान के साथ मिलकर एक होने की बात नहीं सुचनी चाहिए जीव का अलग अस्तित्व है उसे सदेव, व्याश्टि जीव आत्मा अर्थाट, एंडिविशनल लेकर भगवान की सेवा करनी तदात में या भगवान के साथ मिलकर एक होना माया का ही एकजाल है शुर्भ रभुपा जी बताते पहले तो क्या सोचता है जी कि शक्तियां मटोर कर संसार का सौमी मन जाए लेकिन जब वो ये नहीं कर पाता है क्योंकि माया का आक्रमन होता है कितना शक्तियां मटोरेगा कभी तो पग पग पर उसके जीवन में असफलता आती है पदम पदम यद्वी पदा हर समय उसको विपता दिखती है तो उसे लगता है कि शक्तियां मटोर कर भाउतिक जड़त में आनद नहीं आएगा क्या करना चाहिए फिर तो भगवान के अंदर मिलका एक हो जाना चाहिए ताके भगवान जैसा ही शक्ति शाली हो जाए श्रप्रभपाजी बोड़ते है ऐसे विएक्तियां को ब्रह्मा जी से कुछ सीख लेनी चाहिए कि इतना महान विएक्ति है फिर भगवान के साथ दास बाओं में भगवान की सेवा करता है श्रप्रभपाजी केते हैं रस्तिता ब्रह्मा जी जीव आत्माऊं को उत्पन नहीं करते उन्हें सृस्टी के प्राढ़म्प में है अधिकार दिया गया कि वे जीव आत्माओं को पूर्व कल्प में किये गए कर्मों के अनसा शरी प्रदान करें ब्रह्माजी का कारिय इन जीव आत्माओं को निद्रा से जगा कर उन्हें उनके समुचे कारियों में लगाना है ब्रह्माजी जीव आत्माओं के स्रिष्टी मन माने धंसे नहीं करते अपितू उन्हें विवित प्रकार के शरीर प्रकट करने का कारिय भार सुमपा गया है जिससे वे तर अनुसार कर्म कर सकें इतने पर भी ब्रह्माजी को इसका बोध बना रहता है वे निमित मात हैं जिससे वे अपनी को परमेश्वत ना मान बेटे हैं असल में ब्रह्माजी ने जीव आत्माओं को कभी भी उत्पन नहीं किया जीव आत्माओं तो स्रिष्टी की आरंब से हैं क्योंकि भगवान भगवत की तामें बताते हैं नजायते जीव आत्मा का कभी जन्म नहीं होता है वो तो स्टार्ट से है ब्रहमा जी क्या करते है ब्रहमा जी जीव आत्मा को पूर वक्त कल्प में उन्होंने जो कारे किये हैं उनके अनुसार एक शरीर प्रदान करते है और ब्रहमा जी काम क्या है जीव आत्माओं को निद्रा से जगा कर उनके समूचित कारियों में लगाना है कि अब क्योंकि कल्प होता है ना तो कल्प के समय वो सारी जीव आत्माओं जब कल्प कांत होता है तो सारी जीव आत्माओं वो भगवान कारण रफ्षा विश्णों के अंदर समा जाती हैं फिर ब्रहमा जी का करते हैं नए कल्ब की शुरुआते हैं उन्हें वहां से जगा कर उनके पुराने कर्मों के अनुसार को शरीर दे देते हैं अपी तो उन्हें विविद प्रकार के शरीर प्रदान करने का कार्यबा सुन पाजाता है जिस से वे तदानुसार कर्म कर सके ताकि जीव आत्मा को भगवान बार बार ये मुका देता है ताकि वो कारे कर सके और वो अपने जीवन के लक्षत को पहुंच सके लेकिन फिर भी ब्रह्मा जी को सदेव याद रहता है कि मैं केवल निमित मात रहूं में कुछ नहीं करता सब कुछ वो भगवान परमेश्वर जो है उनके आग्या के अनुसार होता है मैं तो केवल उनके आग्या के अनुसार जीवों को उनके कर्मों के अनुसार स्रिजन करता हूं बक्त जन भगवान दोरा प्रदक्त कारिय में सलग में रहते हैं और ऐसे कारिय निर्भाद चलते रहते हैं क्योंकि भगवान से आदेश जो प्राप्त है सफलता का श्रिय करता को नहीं बलके भगवान को मिलता है किन्तो जो अलपक्य है वे सफलता का कारण अपने को मानते और भगवान को कोई श्रिया नहीं देती है, यहां आभगो पूरुष का लेक्षन हैँ, तो हमें किसी भी कृत्र में यदि सखल्ता प्राप्त होती है तो उस सफलता का श्रिया जो है वो हम उसका अधिकार नहीं रखते वो श्रिया के वन भगवान की कृपा से प्राप्त होता है जो अब अब तो होते हैं वो ही यह कहते हैं कि यह सफलता मेरी योग्यता के कारण या मेरी शक्ति, मेरी बल की कारण प्राप्त होती है बगत हमेशा क्या बोलता है? कि सफलता तो मेरी भगवान की कृपा से प्राप्त होती है जब ब्रहमाजी ने भगवान को इतना सब कहा और भगवान से हश्रवाद मांगा कि मुझे कभी भी आंकार नहीं होना चाहिए तो उसके बात अब भगवान ब्रह्माजी को उत्तर दे रहे हैं भगवान कहते हैं श्री भगवान वाच ज्यानम परम गुहियम में यत्विज्यान समंगितम सरहस्यम सरहस्यम तदंगम शब्ट ज्यानम परम गुहियम में यत्विज्यान समंगितम सरहस्यम तदंगम सर्ग्रहान गुहियम में श्री भगवान वाच अथा भगवान थी विश्युने ब्रह्माजी से कहां ज्यानम परम गुहियम में ज्यानम मना प्राप्त ज्यान परम अत्यदिक गुहियम यंगोपन्य में मना मेरा यत्विज्यान यत मना जो विज्यान मना बोध समन्वितम से योप्त है सरहस्यम भक्ती सहित तथ उसकी अंगम से आवशक सामकरी ग्रहानम अर्था ग्रहन करने का प्रियत्म करो गदितम व्याक्षा की गई है मया यानी मेरे द्वारा भगवान ब्रह्माजी से कहते हैं शास्त्रों में वर्णित मुझ से संबंदित ग्यान अतियंत गोपन्य है ग्यानम परमगुष्यम में भगवान की विश्यम में जानने की ब्रह्माजी ने इस सा प्रकट की थी कि आपके विश्यम बता तो भगवान कहते हैं, मेरे से संबंदित जो जान है वो बहुत गोपनी है, उसे भक्त के समन वय द्वारा प्राप्त किया जा सकता है, कैसे प्राप्त किया जा सकता है, भक्त का जब संग होता है, उसके द्वारा हम भगवान के विशे में जान सकते हैं, इस वीदी के लिए आ अबरहमा जी को भगवान बता रहे है कि मुझे जानना है तो बक्तों के द्वारा ही जानना चाहिए और मेरे द्वारा मुझे जानने की विद्धी है वो मेरे द्वारा बता ही जा चुकी है इसको ध्यान से सुनो क्यों क्योंकि जीव का एकी लक्ष है भगवान को जानना यरी जीव समस्त जियान को प्राप्त करता है बहुत कुछ पढ़ता है बहुत कुछ सीखता है लेकिन भगवान को नहीं जाना तो क्या लाप वाज के मनुष्य زर्ण मुखा से भगवान कहते हैं कि श्री ग्रहम गदितम मया मेरे द्वारा पहले से जो बताया गया है उसको ग्राण कीजिए श्रीला प्रभुपाजी बहुत सुन्दरीते से समझाएंगे ताट परिया श्रीला प्रभुपाद द्वारा श्रीला प्रभुपाद कीजिए श्रिया प्रवपाजी केते हैं ब्रह्माण जी इस ब्रह्माण में भगवान के सरवच वक्त हैं अताह भगवान ने उनकी सार प्रश्णों का उत्तर सार महत पूर्ण रक्तियों के रूप में दिया है जो चतुश्रो की मूल भागवत के नाम से ग्यात है ब्रह्माण जी के प्रश्ण इस प्रकार थे एक पदात्मे तथा आध्यात्म में भगवान के कौन-कौन से रूप है दूसरा सवाल भगवान की वेबिन्ने शक्तियां किस प्रकार कार्य करती हैं तीसरा सवाल भगवान अपनी शक्ति को किस प्रकार संसालित करते हैं और ब्रह्मा को उन्हें सोंपे गयकारिय के संबंद में किस प्रकार आदेश किया जाए। इन प्रैश्णों का पूर्वाभास इस लोग में मिलता है। जिस तरह वे व्याख्या करते जाएं उस से वे उत्तर के रूप में ग्रहन करते जाएं। इसका अर्थिया हुआ कि परमेश्वर संबंदी देव्य ज्यान को तभी प्राप्त किया जा सकता है जब भगवान सोय उसे प्रदान करे। बड़े से बड़े संसारी चिंतन द्वार परम सत्य भगवान को नहीं समझ पाते हैं। चिंतन से निर्गुण ब्रह्मा का साक्षातकार तो हो सकता है किन्त वस्तुता पूरन देव्य ज्यान को निर्गुण ब्रह्मा के ज्यान के परे है। इसलिए इसे परम गुही ज्यान कहा गया है। अनेक मुक्त जीवों में से विर्ला ही भगवान को जान पाने का अधिकारी होता है। श्रीमत भगवत कीता में सुयम भगवान ने कहा है कि लाकों में से कोई एक मनुश्य सिद्धी प्राप्त करता है और करने के लिए प्रियतने करता है और इनके मुक्त जीवों में से अनेक मुक्त जीवों में से अतहकेवल बक्ति द्वारा ही भगवान को जाना जा सकता है। यहां श्राप्रोपा जी एक बहुत ही सुन्दर बात बता रहे हैं कि जो भ्रह्मा जी ने स्पेशल चार सवाल पुछे थे और उसका उत्तर जो भगवान ने दिया है उसको शतुर्शलो की भगवत कहा जाता पदार्श में तथा आध्यात में भगवान की कौन कौन से रूप हैं भगवान के स्वरूप के बारे में पुछा हैं और भगवान की शक्तियां किस प्रकार कारिय करते हैं उसके विशे में भगवान अपनी शक्तियों में किस प्रकार संचालित करते हैं उसके विशे में औ उसके विशे में तो यह सारे सवाल जब ब्रमाजी ने पूछे तो आज भगवान क्या कह रहे हैं ग्यानम परमगुयाम में यद्वीग ग्यान समंग वीता कि मेरे विशे में घ्यान जो है वह बहुत बहुत ही गोया है हर कोई इस ग्यान को प्राप्त करने की योग्या भी नहीं होता जैसे भगवान बोलते हैं मनुश्या राम सहसे शुक अश्य दियताती सिद्धा यदतामापी सिद्धाना तह्षिन माम वेती ततता आजारों में सिप कोई एक सिद्धी के लिए प्रियत न करता है और इन सिद्धी प्राप्त करने वालों में से कोई एक मुझे वास्तों में जानता है इसे इश्ला प्रभुपाजी कहते हैं अत्याकेवल बक्ती द्वारही भगवान को जाना जा सकता है रहस्यम का आर्थ है भगवत बक्ती सा रहस्यम तदा अंगम चा तो भगवान को जानने के लिए बुद्धी की अवशक्ता नहीं है बलकि भगती की अवशक्ता है जतनी शुद रीती से हम अपनी भगती साधना करेंगे उतना ही हम भगवान को समझ पाएंगे स्रीकृष्ण ने अरजुन को भगवट की साधना का उपदेश इसलिए दिया क्योंकि अरजुन उनका भगत था तथा मित्र था भगवान कहते हैं बत तोसी में सखा चेती राहस्यम हेट अ दुपतम मों तो मेरा भक्त है ततामित्र है इसलिए तुझे देवीय रहस्य शमजा रहा हूँ ऐसे योगयता के बिना श्रीमत भगवग्त कीटा के रहस्य को नहीं समझा जा सकता अता है जब तक कोई भक्त बन गए भक्ती मेंeu सेवा नहीं करने लगता तब तक वह शी भगवान को समझ नहीं पाता कोई-कोई लोग challenging mood में अपनी बुद्धी के द्वारा भगवान को समझ ना चाहते है क्या इसना संभव है बुद्धी के द्वारा तो बहुत सारी भौतिक बस्तों को भी नहीं समझा जा सकता है तो भगवान तो परम सत्य है absolute truth है spiritual है वो हमारे इस बौतिक बुद्धी से बजा कैसे पकड़ जा सकता है तो उनको केवल और केवल भगवान की जब प्यार से भक्ति की जाती है तब ही उनको समझा जा सकता है यह रहस्य इश्वर प्रेम है श्री भगवान को जानने का रहस्य इस योग्यता में नहीत है इश्वर के देविय प्रेम को प्राप्त करने के लिए भक्ति संबंदित विधी विदानों का पालन आवश्चक है इन विधी विदानों को विधी भक्ति कहा जाता है और नवदीक्षित भक्त अपनी वर्तमान इंद्रियों में से इनका पालन करता है ऐसे विधी विदान मोख्यता भगवान की महिमां के शवर्ण तथा की तन पर आधारित है जिनका पालन भक्तों की संगति द्वारा ही संबरो तो शिर्ण प्रहुपाज बता है कि भगवान को समझने के लिए उसके प्रहिम को प्राप्त करने के लिए विदी विदान वैदी भक्ति प्रारंब करनी चाहिए अपनी इंद्रियों को वैदी भक्ति में लगाना चाहिए और उसके प्रारंब कहां सोता है शवन से, जब हम भगवान के विशे में शवन करेंगे और भगवान का कीरतन, भगवान की पवितर नाम का कीरतन करेंगे भगवान की तथाओं को शवन करेंगे तब ही हमारे जिदे में भगवान के प्रती प्रेम उत्वन होगा और ऐसी विद्धी विदान की जो बगती है च्रिप भौपाजी बोलते है भगवान की महिमा के श्रौवन तता कीतन कर आदा रहिए जिनका पारन भगतों की संगती संभव है जब बगतों मिलेंगे तबी तो श्रौवन करने के लिए गीता या भागवता प्राप्त होगा और उसके साथ साथ भक्त होंगे तब ही तो मिलकर हम संखिये तन करेंगे आगे श्रा प्रभुपाजी केते हैं फलता भगवान शुचेतन ये महाप्रभुने भगवान की भक्ती में पूरण तया पाने के लिए पांच मुख्य नियमों की संस्तुति की है पांच नियम है यदि हम उसको पूरा करते हैं तो हमें भगवान की भक्ती प्राप्त होती है और वो कौन से हैं? पहला है भक्तों की संगती सबसे ज़्यादा महत्वपून अगर भक्ती में आगे बढ़ना है तो भक्तों का संग हमें बहुत शीक्रता से भक्ती में आगे बढ़ाएगा फिलब रोपा जी कहते हैं कि आपको जैसा बनना है ऐसे लोगों का संग स्टार्ट कर दो अगर भक्त बनना है तो भक्तों की संगती करो और जैसे लोगों की संगती की जाती है वैसा स्वबा होई जाता है जैसा संग वैसा रंग इसलिए पहली जो बाशन जेतरिया महाप्रभू ने बताई है वो क्या है भक्तों की संगती दूसरा भगवान की महिमा का कीरतन जब संगती होगी तो हम भगवान के पवित्र नाम का भगवान की लिलाओं का संकीतन करेंगे तीसरा है शुद्ध भक्त से श्रीमत भागवतम सुनना जब हम भागवतम शवन करेंगे तो उससे अमारी भक्ती बढ़ेगी चोथा भगवान से संबंदित किसी पवित्र इस्तान में वास करना यहीं दाम वास और पांच्वा है भक्ती सहित भगवान के श्रीविग्रा को पूजना ऐसे विदिविदान भक्ती मही सेवा के अंगस्वरूप है अतहा भर्मा जी के प्रात्ना के अनुसार भगवान इंशारों प्रश्णों तथा उनके अंगवूत प्रश्णों के विश्य में अपनी व्याक्या प्रस्थत करेंगे अब भगवान ब्रह्माजी से ये बताएंगे कि भगवान को ब्रह्माजी कैसे जान सकता है या कोई भी जीव अकर भगवान को कैसे जान सकता है बगवान केते हैं यावानहम यथा भावो यद्रूप गुण कर्मका तथैवा तत्व विख्यानम अस्तूते मत अनुग्रहात यावानहम यथा भावो यद्रूप गुण कर्मका तथैवा तत्व विख्यानम अस्तूते मत अनुग्रहात यावान अहम यता बावो यावान यावान का मतलब होता है मेरे जितने दिव्य रूप है अहम यानि में यता जिस प्रकार भाव मतलब दिव्य अस्तित्व भगवान के स्वरूप भगवान का अस्तित्व यत उन रूप यानि विविन रूपों तथा रंगों गुर्ण यानि दिवयता भगवान के कार्या तथा उसी प्रकार एवनिश्य ही तत्व विज्ञान वास्तविक बोद अज तु यनी हो ते तुमको मत अनूग रहात मेरी अहीतु की कृपा से तो भगवान के विश्य में जो बोध है, जो ज्ञान है, वो केवल और केवल भगवान की कृपपा से, अनुगरह से ही संभव है अतः श्यीक्रिष्ण नामादी नभवेत क्रायय मेंद्रिया सेवान मुकेहिजिवादो स्वयम एवा सुफूर्ट यदा जब जीव की सेवासे भगवान प्रसन होते हैं, तो स्वयम उफूर्ट होते हैं, जीव के अंदर इसी शक्ती नहीं है कि भगवान को जान सके, तो भगवान अपने अनुगरह से, सेही जाने जाको देहो जनाए भगवान को केवल वही जान सकता है जिसको भगवान जानने के लिए कृपा करते हैं, अनूगरा करते हैं श्री प्रभुपाजी बहुत सुन्दरीते से समझाएंगे तातपरिया श्रिया प्रभुपाद दारा श्री प्रभुपाद की इचत शिलब रहुपाईजी केते हैं परमसत्य भगवान विश्य ज्यान की दुरुहता को समझने में सफलता का रहस्य भगवान की अईतु की कृपा है कैसे समझ सकते हैं जब भगवान जी पर कृपा करेंगे बहुत एक जगत ने भी जिस प्रकार अनिक पुत्रों का पिता अपने किनी लाडले पुत्रों को ही अपने पद का रहस्य बताता है पुत्रों में से जिसे वह योग्य समझता है उस से ही रहस्य उदधाडन करता है समाज में महत्वपूर्ण मानुश्य अपनी दयाल होता कि द्वारा जाना जाता है इसी प्रकार भगवान को जानने के लिए मानुश्य को उनका अतियंत लाडला होना साहिए बहुत जुन्दर बात से आशना प्रवपाजी बताते है कि संसार में में देखते हैं जो पुत्र बहुत लाडला होता है जो बहुत त्यार लगता है उस पर हर रहास्य शिश्य अगर लाडला होता है तो गुरू उसको संपून रहास्य में बाते बता देते हैं पुत्र गयादी लाडला होता है तो पिता उसके उपर अनुकंपा करता है उसी तरह यदि कोई भक्त भगवान का लाडला बन जाता है तो सब कुछ उसे जात हो जाता है क्योंकि भगवान उसके उपर प्रपा करते हैं आगे कहते हैं, समाज में महत्व पूर्ण मनुष्य अपनी दयानुता की द्वारा ही जाना जाता है, इसी प्रकार भगवान को जानने के लिए मनुष्य को उनका अतियंत लाड़ना होना चाहिए, भगवान असीम है, कोई भे उन्हें पूरी तरह जान नहीं सकता, केवल भग भगवान के पति प्रेमा भक्ति, लविंग डिवोशनल सर्विस, यदि भगवान की प्रेम के साथ भक्ति करेंगे, अर्था सेवा करेंगे, तो ही भगवान हमें अम पर कृपा करेंगे, और हम भगवान के प्रिय पात्र बनकर भगवान को समझ सकते हैं, यहां हम देखते हैं कि भगवान ब्रहमाजी पर अतियंत प्रसन है अतह उन्हें अपनी अहीतु की कृपा ब्रादान करते हैं जिस से में भगवान का वास्तरी बोध प्राप्त कर सके ब्रहमाजी पर क्यों प्रसन है क्योंकि ब्रहमाजी ने क्या किया था तपस्या केति इसका अर्थ है यदि हम तपस्या करेंगे तो हम भी भगवान को प्रसंद कर सकते हैं अब कौन सी तपस्या करनी है? सिंपल है, जंगर में नहीं जाना है और भी कुछ ऐसा करने क्या हो शक्ता नहीं है जो कठिन रिती से भगवान को जानने के लिए कोई प्रयास करने के ज़रूरत ने है बस भगवान की प्रेमाई भक्ति से भगवान को प्रसंद करना है अपनी इंद्रियों से ततस्या करनी है जिवा से केवल भगवान के पवितर नाम का उच्छारन परना है करनों से भगवान की कथाओं को श्रवन करना है रिदा में किसी के लिए द्वेश या निंधा बाव नहीं रखना है सब के प्रती सनेहा और करोणा का बाव रखना है जब हम फ्योरिटी के साथ भगवान की सेवा करेंगे तो भगवान अवश्य अपनी अहीतु की कृपा प्रदान करेंगे ताके हम भगवान के वास्तविक्ता को समझ सकें ये मनुश्य जीवन मिला ही इसलिए है वेदाई चसरवे आमेव वेद्यो के हम भगवान को जान सकें और वो तब ही संभव है जब हम भगवान की प्रेहिम में ही सेवा करते हैं वेदों में भी कहा गया है कि कोई मनुश्य केवल सांसरिक शिक्षा या बाउदिक अभ्यास से परम सत्य परमेश्वर को नहीं जान सकता प्रमानिक गुरू जटा भगवान में अटल विश्वास होने पर ही परम सत्य परमेश्वर को जाना जा सकता है भगवान भी कहते हैं ना हम वेदायर ना तपसा ना दाने न शेश्या ना वेद पढ़ने से ना तपस्या करने से ना दान करने से और नाही पूजा करने से मुझे प्राप्ति क्या जा सकता है कि बसंद आनन्या भक्ति के दौरा ही भगवान को जाना जा सकता भगवान के अंदर अटल विश्वास होना चाहिए कि अवश्य मेरा कल्यान करेंगे मेरा काम सरफ और सरफ कृष्शन को प्रसन करने के कार ये करने हैं बाकि जो भी वो करेंगे उसी में मेरा कल्यान होगा तो यांश्रा प्रभुपाजी बता रहे प्रमाने गुरु तथा भगवान में अटल विश्वास होने पर ही परम सत्य परमेश्वर को जाना जा सकता है ऐसा विश्वास कि जो भी करेंगे वो, उसी में मेरा कल्याण है और मुझे भगवान की भक्ती करनी है, भगवान से प्रेयम करना है ऐसा शरत दालूर यक्ति बले ही संसारिक तरिश्टी से आशिक्षित क्यों नहो भगवत किरपा से भगवान की स्वतह, भगवान को स्वतह जान सकता है उसके लिए जारूरी नहीं कि बहुत जादा मुद्धिमान हो, शिक्षित हो, बहुत जादा एजुकेटिड हो नहीं वो बले कैसा ही हो, अग्यानी क्यों नहीं हो भगवर्गीता में कहा गया है कि यह भगवान पर निर्भड करता है कि वह किसके सामने प्रकट हो और किसके सामने समक्ष ना हो भगवान कहते हैं ना हम प्रकाश रहसे हैं मैं सबके सामने प्रकट नहीं होता हूँ वे अपनी युग मया शक्ति से अपने को अशवरदालवों से सिपा कर रखते है युग मया समावता मूडोयम ना भी जानना ती जो बेवकुफ हैं तो जानना नहीं चाते, जनके अंदर भगवान की प्रत्य श्रद्दा नहीं है जो प्रेम नहीं करते भगवान उनके सामने प्रकट नहीं होते भगवान की मरजी है तो भगवान को समझने का किवर एकी तरीका है कि भगवान से प्रेम करें भगवान के आदेशों का पालन करें तब ही हम भगवान को जान सकते हैं अगर भगवान को नहीं जाना तो हमारा इस संसार में आना ही वियर्थ है आग श्रप प्रभपाजी केते हैं जो श्रद्धालू हैं उनके समझ भगवान अपना रूप कुन तथा लिलाएं प्रकट करते हैं निर्वेशिश नहीं है जैसा कि निर्वेशिश वाधी सोचते हैं, किन्तु उनका वह रूप नहीं होता है जिसका हम अनुभव करते हैं. वे अपने के अपने भक्तों की समक्ष अपना रूप यहां तक के अपनी प्रमाप भी प्रकर्ट करते हैं और यावान का यही अर्थ है कि जैसा की श्रीमत भागवतम के महान पंडित शिला जीव गोस्वामी ने बता है भगवान अपने असित्व की लिविय प्रकर्टी को उद्धार्टित करते हैं संसारी विवाद भगवान के रूप की संसारी अधारना बनाते हैं शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान का कोई संसारी रूप नहीं है अतह जो अलप ग्यानी है वे इस निशकर्ष पर पहुँचते हैं कि बगवान निराकार यही निर्विशेश हैं वे संसारी तथा आध्यात्मिक रूप में अंतर नहीं कर पाते हैं उनके अनुसार जिसका भावतिक रूप नहीं है वे निर्विशेश वादी होगा यह निश्करश भी संसारी है क्योंकि रूप हीनता रूप की विपरीत अवधारणा ही है संसारी अवधारणा को नतकारने से देव्य स्वरूप स्थापित नहीं होता अब यहां श्रप प्रभुप जी बोलते है शास्त्र क्या कहता है भगवान का कोई संसारी क्या ऐसा हमारे ज़सा स्वरूप नहीं है तो ऐसा स्वरूप नहीं है इसका मतलब ये थोड़े के भगवान का स्वरूप ही नहीं है भगवान का स्वरूप है मगर भगवान का स्वर रूप दिव्य हैं तो रूप हींता रूप की विपरीत अवधारणाई है जो यह सोचते हैं उनका कोई रूप ही नहीं है तो वो भी तो रूप का ही एक अपोजिट विचार है कि वह ऐसा निराकार स्वरूप है तो संसारी अवधारणा को नकारने से दिव्य स्वरूप इस्तापित नहीं होता है अगर हम यह सोचें बैस संसारी रूप नहीं है तो निराकार कोई दिव्य रूप नहीं हो सकता है ब्रह्म समिता में खहा गया है कि भगवान का दिव्य रूप होता है और वे अपनी इंद्र किसी भी कायव के लिए कर सकते हैं तो शुरा प्रवपाल जी बूलते हैं सबसे पहले तो ब्रहमा जी ने भगवान को देखा तो ब्रहमा जी बताते क्या है कि भगवान का स्वरूप कैसा है भगवान का स्वरूप कि भगवान का इतना सुन्दर स्वरूप है कि वो अर एक अंग से दूसरे अंग का गार्य कर सकते हैं हम आंखों से केवल देख सकते हैं कानों से केवल सुन सकते हैं मगर भगवान का रूप हमारी तरह जड़ नहीं है भगवान सचित आनंद है तो जिस इंद्रिय से जो कार्य करना चाहें वो कर सकते हैं उधारणार्ट वे अपने नेत्रों से भोजन कर सकते हैं अपने पाउं से देख सकते हैं रूप की संसारी धारणा में कोई ना तो आंक से खा सकता है नहीं पाउं से देख सकता है संसारी शरीर तता सचित आनंद के देवे शरीर में यहीं अंतहर है आद्यात्मिक शरीर रूप विहीन नहीं होता यह बिन प्रकार का होता है जिसके विशे में हम अपनी संसारी इंद्रियों से दारणा नहीं बना सकते अतह रूप विहीन का अर्थ है संसारी रूप से रहित अत्वा देव्ये शरीर दारण करने वाला जिसके विशे में अभक्तों को कलवानक विदी द्वारा बोध नहीं हो सकता तो यह अश्रा प्रभु पाजी बता रहे कि रूप विहीन तक मतलब ये नहीं है कि भगवान का स्वरूप ही नहीं है भगवान का दिव्ये शरीर है और वो दिव्ये शरीर के वाल भक्ती के द्वारा आभक्तों को कालपनिक विदी के द्वारा उसके भगवान के दिव्ये शरीर के द्वारा को नहीं समझ सकते बलकि उसके लिए शुद्ध प्रेमई भक्ति करने के आपने शक्ता है आगे श्री प्रभपाजी केते हैं भगवान अपने भक्तों के समख्ष अनंत प्रकार के दिवे शरीर प्रकट करते हैं जो एक दुसरे के समान होते हुए भी स्वरूपों में से बिन होते हैं भगवान के कुछ दिवे शरीर श्याम वरण के होते हैं तो कुछ श्वेत वरण के कुछ लाल लाल होते हैं तो कुछ पीत वरण होते हैं कुछ चतर बुज होते हैं कुछ दो बुजाओं से युक्त होते हैं इन मेंसे कुछ मचली की तरह तो कुछ सीहां के समान भगवान के ये विविन देविया रूप भगवत के पासे ही भगत की समक्ष परकट होते हैं और इस परकार निर्विशेश वादी के जूटे तर्क की भगवान के रूप नहीं होता है भगवत भगतों को नहीं बाते बले ही वे भगत भगती में बहुत बड़े शुड़े ना हो तो जब कोई छोटा भगत भी भगवान को रूप वेहीं नहीं मानता क्योंकि वो भगवान के अंदर शर्दा रखता है भगवान की लिलाओं को सुनता है कि भगवान मत्स्यकत्षफ वामन वराहा नर्सियं स्वरुप धारन करके भगतों की उपर अपनी अहितों की कृपा करने के लिए बार बार संसार में आते हैं भगवान में अंगिलत देव्य गुण पाये जाते हैं इन में से एक है शुद्ध भक्त के प्रति उनका फ्रीम इस संसार की इतिहास में हम उनकी देव्य गुणों की साराना कर सकते हैं भगवान अपने भक्तों की रख्षा करने के लिए अधर्मियों का विनाश करने के लिए अवतरत होते हैं उनके सारी कारिया भक्तों से संबंदित होते हैं, श्रीमत भागवत भक्तों से संबंद भगवान के ऐसे अनेक कारियों से बरा पड़ा है, किन्तु आ भक्तों को भगवान की इन देलाओं का कोई ग्यान भी नहीं होता। जब भगवान साथ वर्ष के थे तो उन्होंने गोवर्दन परवत उठा कर वरिंदावन के अपने शुद्व वक्तों को इंद्र के कौप से बसाया, जो वर्षा के द्वारा उस इस्तान को आपलावित कर रहा था। साथ वर्ष के बालक द्वारा गोवर्दन परवत का उठाया साना बले ही श्रद्दा विहीं के लिए अविश्वसनिय लगे, किन्तो भग्तों के लिए यहां सर्वता विश्वसनिय है, भग्त को भगवान की सर्वशक्ति मत्ता पर विश्वास है। किन्तो शद्दा विहीं लोग भगवान को सर्वशक्ति मांते हुई भी इस पर विश्वास नहीं करते। मैं लोग इतना तो वो भी मानते हैं कि भगवान सर्वेश अक्तिमान है लेकिन ये नहीं मानते कि भगवान साथ साल के उमर में गुर्दन उठाते हैं छे दिन के जब होते हैं तो पुत्ना कावत करते हैं भगवान की लीलाओं पर उन्हें कोई विश्वास नहीं होता है ऐसे अलपग्यानी यह नहीं समझ सकते कि भगवान तो शाश्वत रूप से भगवान है और वे लोग लाखों करुणों वर्षों तक ध्यान या दाशनिक चिंतन करके भी भगवान नहीं बन सकते इस लोग से संसारी विविधकों की निर्वेशेश व्याक्षा का खंडलन हो जाता है क्योंकि यहां पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि मनुष्य की ही तरह भगवान के भी गुण है रूप हैं, लीला हैं, तताकारिय होते हैं भगवान की दिवय प्रकृति की यह सारी विवरण भगवत भगतों द्वारा अनभूत तत्या है यह भगवत के रुपा से केवल शुद भगतों को जात हो पाते हैं अन्या सब, अन्या किसी को भी नहीं तो यह जैसे इस लोग में भगवान ने बताया है के यावान हम यता भावो यद रूप गुण कर्मा मेरे भाव, मेरे रूप, मेरे गुण, मेरे कर्मा को तत्यवत अद विज्ञानम अस्तुते मज अनुग रहात केवल भगवान की कृपा से ही हैं भगवान की लिलाओं को, गौण को, रूप को, सब को जान सकते हैं भगवान की दिव प्रकृति के यह सारे बिब्ड भगवग वक्तों के दोरा यह अनूत्तत्या है यह भगवग कृपा ऐकेवल शुद्व वक्तों को ही ग्यात होते हैं अन्य किसे को नहीं यहां से सिर्फ इतनी बात समझनी है कि कुछ ऐसा वीधी विदानों को हम सीरियस ली करें, गुरु माराज के आदेशों को पूरा करें, शुद्ध भक्तों का संकर के हलनाम संकीतन करें, कि हम जैसे पतित जीव इस योग्य हो सकें कि वो भगवान की कृपपा अपराप्ति कर अमारा काम सरफ यह है कि हम भगवान की अपनी चेश्टा से भगवान को प्रसन्य करके भगवान की कृपपा को प्राप्त करें, और जब भगवान की कृपपा प्राप्त हो जाएगी, तो स्वतह सब ग्यान प्राप्त हो जाएगा, कि भगवान ने कैसे यह किया, भगवान ऐसे इना संसार के उट्व किया वू सब कुछ भग्वान की विशय में जो है वो तब ही ग्यात होता है । जब भग्वान हम पर कृपा करते हैं अनो कंपा करते है है और इस क्रपा को पराइब्च करने का एक ही तरीका है कि हमें भगवन की पवित्र नाम का जब करना चाहिए, भगवन की तथाओं को शवन करना चाहिए अब सब का बहुत बहुत दन्यवाद के पैसात रहेगा मेरे लिए प्रात्ना वज़े किजेगा कि मैं अपनी सेवा और साधना को अच्छे से कर सकूँ आव कुर्ष ने कृष्न, आव कृष्ण, आरे राम स्रे राम, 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 ricius कृष्ण शुमतागता श्रशकन अदन